बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे भूगोल के महासंग्राम रिवीजन क्लास के बारे में, जो कि 2024 और 25 की परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय में जो geo 203 का पेपर होता है, यानी कि भूगोल में जो आपका ह्यूमन सॉरी economic geography का पेपर होता है बीए के फोर्थ सेमेस्टर में, उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये लेक्चर है। तो आप सभी लोग इस लेक्चर को अंत तक जरूर देखिएगा। 150 से अधिक ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को मैं तीव्र गति से समझने का प्रयास करूंगा और बहुत ही तेज गति से मैं आगे बढ़ूंगा, ठीक है। तो economic geography यानी arthik bhugol से बनने वाला हर एक प्रश्न आज की वीडियो के माध्यम से मैं डिस्कस करूंगा, जो कि आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। आइए जानने का प्रयास करते हैं कौन से प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, विश्व की प्रथम रेलगाड़ी कब और कहाँ चलाई गई, बताएं। विश्व की प्रथम रेलगाड़ी कब और कहाँ पर चलाई गई थी, बताएं। कब और कहाँ पर विश्व की प्रथम रेलगाड़ी चली थी? फटाफट से आप लोग कमेंट करके बताने का प्रयास करेंगे। तो विश्व की प्रथम रेलगाड़ी जो चली थी वो 1825 में चली थी, कहाँ पर? इंग्लैंड में चली थी। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, सीकान नामक विश्व की सबसे लंबी रेल सुरंग कहाँ पर स्थित है? तो सीकान नाम की जो विश्व की सबसे लंबी रेल सड़क सुरंग है ये जापान में स्थित है। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपसे बन सकता है, केप काहिरा रेल मार्ग किस महाद्वीप में है? यह सब प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। 2023 में यह सब प्रश्न कई विश्वविद्यालय में पूछे जाने वाले प्रश्न है, ठीक है। बताएं, केप काहिरा रेल मार्ग जो है ये किस महाद्वीप में है? तो केप काहिरा रेल मार्ग जो है ये अफ्रीका महाद्वीप में है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये बात आप ध्यान रखेंगे। विश्व का सर्वाधिक लंबा रेल मार्ग कौन सा है? तो ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग है। साइबेरिया रूस का वह इलाका है जो कि एशिया के भागों में पड़ता है, उसको साइबेरिया बोलते हैं। तो ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग जो है ये विश्व का सर्वाधिक लंबा रेल मार्ग है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। 2023 में ही प्रश्न पूछा गया था कि पनामा नहर किसको किसको जोड़ती है? तो अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ती है पनामा नहर, ये बात आप ध्यान रखेंगे। प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि विश्व का सर्वाधिक व्यस्ततम जलमार्ग कौन सा है? तो उत्तरी अटलांटिक महा जो मार्ग है, उत्तरी अटलांटिक मार्ग, ये विश्व का सर्वाधिक व्यस्ततम जलमार्ग रहा है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, ओरिएंट एक्सप्रेस कहाँ का रेल मार्ग है? ओरिएंट एक्सप्रेस कहाँ का रेल मार्ग है? तो यूरोप का रेल मार्ग है ओरिएंट एक्सप्रेस। ओरिएंट एक्सप्रेस की बात की जाए तो ये कब चला था भाई? ओरिएंट एक्सप्रेस की बात की जाए तो ये यूरोप का है। यूरोप में ये पेरिस, खास करके फ्रांस की राजधानी पेरिस से लेकर के पेरिस से लेकर के वियना, ठीक है, पेरिस से लेकर के वियना तक एक प्रकार से आप देखेंगे तो ये रेल मार्ग है ओरिएंट एक्सप्रेस रेल मार्ग। लगभग इसकी जो लंबाई है वो 2740 किलोमीटर के आसपास की है।
इसकी जो निर्माण किया गया था पाँच जून अठारह सौ तिरासी में एक प्रकार से शुरू किया गया था, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अठारह सौ इक्यानवे में इसका नाम रखा गया था ओरिएंट एक्सप्रेस, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो आगे देखेंगे अगला प्रश्न, यूएसए का सबसे बड़ा बंदरगाह, यूएसए का सबसे बड़ा बंदरगाह इनमें से कौन सा है? न्यूयॉर्क। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, बंदरगाह किसे कहते हैं? बंदरगाह बोले, पत्तन बोले, पत्तन और बंदरगाह एक ही होते हैं, मतलब पत्तन माने होता है ऐसा स्थान जहाँ पर जो एक प्रकार से जलयान जो होते हैं, जलयान मतलब क्या होता है, जो समुद्री जहाज होते हैं, पानी वाले जहाज, वो खड़े होते हैं, ठीक है। तो जहाँ पर एक प्रकार से जलयान रुकते हैं उसी को बंदरगाह कहते हैं। जैसे स्टेशन होता है ऐसे ही समझ लो, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अच्छा बताइए, राष्ट्रीय राज जलमार्ग संख्या एक जोड़ता है, राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक किसको किसको जोड़ता है? तो प्रयागराज से हल्दिया को जोड़ता है, ये बात ध्यान रखेंगे। ओके, स्वेज नहर कहाँ पर है भैया? मिस्र में स्वेज नहर स्थित है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है, तीव्रगामी परिवहन का साधन है। तीव्रगामी परिवहन का साधन कौन सा इनमें से? वायु परिवहन सबसे ज़्यादा तीव्रगामी है। Option number A correct answer होगा। यूरोप की जीवन रेखा किसे कहते हैं? देखिए यूरोप की जीवन रेखा राइन नदी को कहा जाता है, इसका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो इन प्रश्नों को आप तैयार कर लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट ये सब प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाले हैं कल। अगला प्रश्न मतलब अगला प्रश्न है, विश्व से सबसे पहली रेलगाड़ी, विश्व की सबसे पहली रेलगाड़ी जो है कहाँ चलाई गई थी? तो विश्व की सबसे पहली रेलगाड़ी इंग्लैंड में चलाई गई थी। कहाँ पर? इंग्लैंड में। ब्रिटेन का एक इलाका था साउथ वेल्स, वहाँ पर 1807 में ही रेलगाड़ी चला दी गई थी, लेकिन मुख्य रूप से 1825 में इंग्लैंड में शुरू होती है। क्लियर, ये बात आप ध्यान रखें। तो इंग्लैंड ही लगेगा इसका राइट आंसर। अगला प्रश्न है, कौन सा रा, राष्ट्रीय राजमार्ग कन्याकुमारी को वाराणसी से जोड़ता है? तो जो है इनमें से जो नेशनल हाईवे सेवन है यानी एन एच सेवन, ये राष्ट्रीय राजमार्ग कन्याकुमारी को वाराणसी से जोड़ता है। इसका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है? नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो है ये कलकत्ता में है, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। पश्चिम बंगाल की राजधानी कलकत्ता, तो वहीं में वहीं पर है नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अच्छा ये बताइए, अधिक दूरी तथा कम परिवहन लागत वाला साधन कौन सा है? वायु परिवहन, जल परिवहन, रेल परिवहन या सड़क परिवहन? जल परिवहन, बताएं कौन सा परिवहन? तो अधिक दूरी आप तय करने करेंगे और कम परिवहन मतलब कम खर्चा लगेगा तो वो होता है आपका जल परिवहन। इसीलिए जल परिवहन के माध्यम से या जल के माध्यम से व्यापार बहुत ज़्यादा होता है, ये बात आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो जल परिवहन सबसे सस्ता माना जाता है, क्लियर, ये बात आप ध्यान रखेंगे। एक प्रश्न पूछा गया था कि अधिक मतलब ये एक प्रश्न पूछा गया था कि वाहनों के लिए सबसे कम प्रदूषण वाला ईंधन कौन सा है, पेट्रोल, डीजल या सीएनजी? तो सबसे कम प्रदूषण कौन फैलाता है? सीएनजी सबसे कम प्रदूषण फैलाता है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं और भी प्रश्नों को जानने का प्रयास करते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न ये सब हैं जो कि आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका, ओपेक संगठन का सदस्य देश बताएं। ओपेक संगठन का सदस्य देश इनमें से कौन सा है? देखिए ओपेक की अगर बात की है तो इसमें से ओपेक में कौन सा शामिल होगा भाई, फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। जाहिर सी बात है बिल्कुल, ओपेक का फुल फॉर्म क्या होता है? ओपेक का फुल फॉर्म होता है भैया, ओपेक मतलब होता है organisation of the petroleum exporting countries, यानी पेट्रोलियम निर्यातक देशों का संगठन होता है ये, ठीक है, ओपेक। तो ओपेक में कौन सा देश इसमें से शामिल है? तो ईरान शामिल है ओपेक में। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा, ये बात आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है, निम्न व्यापार समूहों में भारत किसका सह सदस्य है? निम्न व्यापार समूहों में भारत किसका सह सदस्य है भाई? तो साफ्टा का सह सदस्य है, ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर हो जाएगा साफ्टा, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे, किसका? साफ्टा का। आगे देखेंगे अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, ओपेक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? बताइए ओपेक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है भैया? ओपेक का मुख्यालय वियना में स्थित है, ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, निम्न में से कौन सा देश ओपेक का सदस्य नहीं है? ओपेक का सदस्य इनमें से कौन सा नहीं है? तो इनमें से देखें ओपेक में आपका वेनेजुएला आ जाएगा, लीबिया, अल्जीरिया, ये सब आ जाएंगे, श्रीलंका आपका नहीं आएगा उसमें, ठीक है, तो इसका सा ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा श्रीलंका। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ओपेक का सदस्य देश है, ओपेक का सदस्य देश कौन सा है? देखिए वेनेजुएला, नाइजीरिया, कतर, ये सब ओपेक के देश हैं, option number D correct answer होगा। ओपेक मतलब जो पेट्रोलियम निर्यातक यानी पेट्रोलियम बेचने वाले देश हैं उन्हीं का संगठन है ये। अगला प्रश्न, गैट लागू हुआ, गैट जो लागू हुआ कब लागू हुआ बताएं? गैट, गैट कब लागू हुआ था? तो गैट जनवरी 1948 से लागू हुआ, ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग देखेंगे, भारत किस देश को सर्वाधिक कोयला निर्यात करता है इनमें से? तो भारत सबसे ज़्यादा कोयला जो बेचता है वो किसको बेचता है? वो बांग्लादेश को बेचता है, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, यूरोपीय स्वतंत्र व्यापार समिति जिसको इफ्टा बोलते हैं, क्या बोलते हैं? इफ्टा। इफ्टा मतलब क्या होता है? यूरोपीय मुफ्त व्यापार संघ, ठीक है, या यूरोपीय स्वतंत्र व्यापार समिति, कुछ भी बोलो, यानी कि यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन बोलते हैं इसको अंग्रेजी में। तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है? इसका मुख्यालय कहाँ पर है भाई? इफ्टा का जिनेवा में इसका मुख्यालय, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। इफ्टा का सदस्य देश कौन से हैं इनमें से? देखिए स्विट्जरलैंड इफ्टा का सदस्य देश जो है बिल्कुल स्विट्जरलैंड आपका है, ठीक है। इसके अलावा नॉर्वे भी है, आइसलैंड भी है। डी ऑप्शन उपयुक्त तो सभी देश हैं। गैट का मुख्य उद्देश्य क्या है या गैट का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इसका मुख्य उद्देश्य था विश्व संसाधनों का विकास करना, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का विस्तार करना और सदस्य देशों में पूर्ण रोजगार की व्यवस्था करना। ये तीनों उद्देश्य जो है गैट के थे। ऑप्शन नंबर इसका डी लगा देंगे, उपयुक्त सभी कार्य। अगला प्रश्न आ चुका है, निम्न में से कौन अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को सर्वाधिक प्रभावित करता है? निम्नलिखित में से कौन अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को सर्वाधिक प्रभावित करता है? तो यातायात और संचार माध्यम बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं, तो इसका बी ऑप्शन बहुत ही करेक्ट आंसर होगा, मतलब बढ़िया प्रश्न है। अगला प्रश्न है, बगाती कृषि की विशेषता इनमें से नहीं है, बताएं। बगाती कृषि की विशेषता क्या नहीं है? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे, सभी लोग बताइएगा। वाणिज्यिक कृषि या फिर एकल सस्य कृषि या निर्वाहक कृषि या उष्णकटिबंधीय कृषि, बताइए। ये बढ़िया प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग देखेंगे। प्रश्न क्या पूछा गया कि बगाती कृषि जो होती है, बगाती कृषि के बारे में प्रश्न पूछा गया है कि जो बगाती कृषि होती है भैया, इसकी विशेषता क्या नहीं है? तो इसकी विशेषता जो है निर्वाहक कृषि नहीं है। निर्वाहक कृषि जो होती है वो बगाती कृषि नहीं होती। बगाती कृषि बेसिकली ये व्यापारिक दृष्टिकोण से एक प्रकार से बोई जाती है, वाणिज्यिक कृषि होती है। उत्तरी अमेरिका के प्रेरी मैदानों में की जाने वाली कृषि, उत्तरी अमेरिका में घास के मैदानों को क्या बोलते हैं? प्रेरी बोलते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर जो प्रेरी मैदानों में जो खेती करी जाती है उसको बोलते हैं व्यापारिक खाद्यान्न कृषि। ऑप्शन नंबर सा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, मानसून एशिया में प्रचलित है। मानसून एशिया में क्या प्रचलित है? सघन कृषि प्रचलित है। सा ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, वेनेजुएला में स्थानांतरणशील कृषि को किस नाम से पुकारते हैं? तो वेनेजुएला में स्थानांतरणशील कृषि को कोनुको कहते हैं। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। गंगा के मैदान में अधिकांश कृषक अपनाते हैं। गंगा के मैदान में अधिकांश कृषक अपनाते हैं क्या? स्थानबद्ध कृषि। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। चेना स्थानांतरणशील कृषि कहाँ की जाती है? तो चेना स्थानांतरणशील कृषि जो है ये श्रीलंका में की जाती है। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। डी विटलसी ने विश्व को कितने कृषि प्रदेशों में वर्गीकृत किया है? तो डी विटलसी ने तेरह कृषि प्रदेशों में बांटा है, ठीक है, पूरे विश्व को। Option number D correct answer होगा। सघन निर्वाहक कृषि क्षेत्र में सम्मिलित नहीं है। सघन निर्वाहक कृषि क्षेत्र में क्या सम्मिलित नहीं है? कौन सा एरिया संकलित नहीं है? तो मैक्सिको नहीं संकलित है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। बाकी चीन, मलेशिया और भारत ये सघन निर्वाहक कृषि करते हैं। अगला प्रश्न है, बहु कहाँ की चलवासी पशुचारक जनजाति है? बहु बताएं, बहु जो है आपकी ये सऊदी अरब की है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा।
अगला प्रश्न है, व्हिटलेसी ने विश्व के कृषि प्रदेशों का वर्गीकरण जो है वो कब प्रस्तुत किया था? तो इन्होंने 1936 में प्रस्तुत किया था। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। उत्तरी पूर्वी भारत में स्थानांतरणशील कृषि को किस नाम से पुकारते हैं? तो उत्तरी पूर्वी भारत में स्थानांतरणशील कृषि को किस नाम से पुकारते हैं? तो उसको बोलते हैं झूमिंग कृषि, झूमिंग, ठीक है, झूमिंग कृषि बोला जाता है उत्तरी पूर्वी में स्थानांतरणशील कृषि को। है क्या स्थानांतरणशील कृषि? बहुत बार पूछा गया है। स्थानांतरणशील कृषि की अगर बात करें तो ये आपका क्या होती है भाई बताएं। स्थानांतरणशील कृषि जो होती है इसमें क्या होता है कि सबसे पहले जंगल को काटते हैं, फिर उसके बाद में जंगल में आग लगाते हैं। जब एक प्रकार से सारा मामला साफ हो जाता है तो फिर उसको जुताई, मतलब कि उसको जुताई करते हैं उसकी, और जोतने के बाद में उसमें फिर बोते हैं, यानी कि फसल की बुआई करते हैं। और जब तक बोते रहते हैं जब तक उसकी उर्वरक क्षमता क्षीण नहीं हो जाती, मतलब कि जैसे ही उस खेत की वो जो उर्वरक क्षमता है वो ख़त्म हो जाती है, उस खेत को छोड़ करके फिर दूसरे स्थान पर चले जाते हैं और फिर कृषि करते हैं। फिर अगर वहाँ पर भी ख़त्म हो गई तो फिर दूसरे स्थान पर जाते हैं। तो यानी कि ये काटो और जलाओ कृषि भी इसको कहते हैं, ठीक है। स्थानांतरणशील कृषि जो कि जगह बदल जगह बदलती रहती है। काटो और जलाओ कृषि इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें पेड़ों को काट करके फिर झाड़ियों को फूंका जाता है, जलाया जाता है, इसलिए, ठीक है। तो ये कृषि जो है पर्यावरण के लिए उतनी इंपॉर्टेंट नहीं मानी जाती, मतलब कि उतनी जो है वो नहीं मानी जाती है सहायक पर्यावरण की। अगला प्रश्न है, ओपेक का संस्थापक सदस्य नहीं है इनमें से, बताएं। बढ़िया प्रश्न है। ओपेक का ओपेक का संस्थापक सदस्य कौन सा देश नहीं है? ऑस्ट्रिया नहीं है। कौन सा देश है? ईरान है, सऊदी अरब है, इराक है, ये सब ओपेक के संस्थापक सदस्य हैं, ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है। आगे देखेंगे अगला प्रश्न, नाफ्टा में कौन सा देश सम्मिलित नहीं है? नाफ्टा में चिली नहीं सम्मिलित है, मैक्सिको, कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका संकलित हैं। नाफ्टा की अगर बात की जाए तो नाफ्टा का फुल फॉर्म क्या होता है? North America Free Trade Organisation बोलते हैं नाफ्टा को, यानी उत्तर अमेरिका मुफ्त मुफ्त व्यापार समझौता। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है, आप मतलब ये देखिए थोड़ा सा ये ये समझ लें क्योंकि यहाँ से कई प्रश्न पूछेगा। इफ्टा का फुल फॉर्म बताइए, इफ्टा का फुल फॉर्म क्या है? तो यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन, ये इफ्टा का फुल फॉर्म है, यानी यूरोपीय मुफ्त मुक्त व्यापार संघ, ठीक है, यानी कि यूरोपियन फ्री ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ये इफ्टा का फुल फॉर्म है। अगला आपसे पूछा जा सकता है एसी मतलब कि आसियान या एशियान का फुल फॉर्म क्या है? देखिए association of South East Nation, ठीक है, साउथ ईस्ट एशियन नेशन, ये आसियान का फुल फॉर्म है। दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संघ जो है इसको हिंदी में बोलते हैं आसियान को। आसियान की स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी, आठ अगस्त को। इसका जो है इसकी स्थापना थाईलैंड में हुई थी, बैंकॉक में, ठीक है, बैंकॉक में, थाईलैंड में, ठीक है। इसमें और भी देश हैं जैसे इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपाइंस, सिंगापुर, ये सब शामिल हैं।
अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, मतलब आगे देखेंगे, नाफ्टा। नाफ्टा क्या है? नाफ्टा का फुल फॉर्म क्या होता है? North America free trade और एग्रीमेंट, यानी उत्तर अमेरिका मुक्त व्यापार समझौता, ये नाफ्टा का फुल फॉर्म होता है, ये बात ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, ओपेक का फुल फॉर्म, मतलब ओपेक का फुल फॉर्म क्या होता है? Organisation of the petroleum exporting country, यानी पेट्रोलियम निर्यातक देशों का संगठन ही ओपेक कहलाता है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो ये चारों पांचों प्रश्न आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, हमेशा परीक्षा में प्रश्न आने वाले हैं ये। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। अच्छा बताएं, ओपेक संगठन का स्थापना कहाँ पर करी गई थी? तो ओपेक संगठन की स्थापना करी गई थी 1960 में, कहाँ पर? इराक में। इराक में एक जगह पड़ती बगदाद, तो वहाँ पर करी गई थी, ये बात आप ध्यान रखेंगे, ठीक है, 1960 में। अच्छा बताएं, एशियान का केंद्रीय सचिवालय कहाँ पर है? तो जकार्ता में है एशियान का केंद्रीय सचिवालय। बताएं, नाफ्टा का मुख्यालय कहाँ पर है? नाफ्टा का मुख्यालय है जिनेवा में, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, एशियान या आसियान की स्थापना हुई थी कब? उन्नीस सौ सड़सठ में आसियान की स्थापना हुई है। कब हुई आसियान की स्थापना? उन्नीस सौ सड़सठ में। किस डेट को? आठ अगस्त को हुई है। कहाँ पर? थाईलैंड के बैंकॉक में। और भी सदस्य देश कौन से आसियान में? इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपाइंस, ठीक है, इसके अलावा सिंगापुर, ये सब शामिल है। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। प्रश्न निम्न में से आधारभूत उद्योग है, निम्न में से आधारभूत उद्योग कौन सा है? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। आधारभूत उद्योग कौन सा है इनमें से? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। आधारभूत उद्योग इनमें से कौन सा? सूती वस्त्र उद्योग, चीनी उद्योग, लौह इस्पात उद्योग, या फिर आ, अगला आपका दिया गया है कागज उद्योग। तो इनमें से आधारभूत उद्योग कौन सा है? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे भाई। आधारभूत उद्योग इनमें से कौन सा है? फटाफट से आप बताइएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आधारभूत उद्योग इनमें से, बहुत ही बढ़िया प्रश्न है परीक्षा की दृष्टि से आपके। चलें तो बिल्कुल उद्योग जो इनमें से आपका आधारभूत उद्योग है वो आपका लौह इस्पात उद्योग जो है ये आधारभूत उद्योग है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। विश्व का कौन सा देश चीनी का कटोरा कहता है? तो ये चीनी का कटोरा जो कहा जाता है क्यूबा को कहते हैं चीनी का कटोरा। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। रूर औद्योगिक क्षेत्र किस देश का है? रूर जो है जर्मनी का है, ठीक है, जर्मनी का एक प्रदेश है रूर, इसीलिए भारत का रूर जो है छोटा नागपुर के पठार को भारत का रूर कहते हैं, क्योंकि रूर जो है ये जर्मनी में है और जर्मनी में बहुत ज़्यादा खनिज होती है, कहाँ पर? रूर में। ऐसे ही भारत में छोटा नागपुर के पठार में खनिज का भंडार है, ऐसे ही रूर प्रदेश में है जो है जर्मनी के, इसीलिए भारत का रूर किसको कहते हैं? भारत का रूर बोलते हैं किसको भाई? छोटा नागपुर के पठार को। अगला प्रश्न, डेट्राइट नगर प्रसिद्ध है। डेट्राइट नगर प्रसिद्ध है मोटर गाड़ी उद्योग के लिए। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा।
अगला प्रश्न है, ऑस्ट्रेलिया में लोहा और इस्पात उद्योग का प्रमुख केंद्र है। ऑस्ट्रेलिया में लोहा और इस्पात उद्योग का जो प्रमुख केंद्र है वो न्यू कैसल है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे, वेबर के पदार्थ सूचकांक यमाई निम्न में से किस एक अनुपात का द्योतक है? बताएं। तो वेबर के पदार्थ सूचकांक यमाई निम्न में से किस एक अनुपात का द्योतक है? कच्चे माल का वजन तथा उत्पाद का वजन। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है। फटाफट से आप देखेंगे किस देश में बाजार आधारित लोहा इस्पात के कारखाने पाए जाते हैं? बताएं किस देश में बाजार आधारित लौह इस्पात के कारखाने पाए जाते हैं? तो जापान में पाए जाते हैं। Option number C correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, निम्नलिखित में से किस देश का लोहा इस्पात उद्योग लगभग पूर्णतः आयातित कच्चे माल पर निर्भर है? बताएं। तो ये आपका जापान का। Option number D correct answer होगा। अगला प्रश्न, वर्तमान युग में कौन सा उद्योग आधारित उद्योग है? बताएं। उद्योग आधारभूत उद्योग कौन सा इनमें से? लौह इस्पात उद्योग जो है आधारभूत उद्योग है, इसका ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। निम्न में सर्वाधिक लोहा इस्पात उत्पादित करने वाला देश, लौह इस्पात उद्योग उत्पादित करने वाला देश जो सर्वाधिक कौन सा है? चाइना है। ए ऑप्शन राइट आंसर होगा। निम्न में से कौन सा नगर जापान का पिट्सबर्ग के उपनाम से जाना जाता है? तो जापान के पिट्सबर्ग के नाम से जाना जाता है यवाता को। Option number D correct answer होगा। यदि किसी उद्योग का बचा माल सर्वत्र सुलभ पदार्थ है तो उद्योग कहाँ स्थापित होगा? तो उद्योग स्थापित होगा बाजार बिंदु पर। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है। निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन क्षयशील है? बताएं क्षयशील संसाधन इनमें से कौन सा है? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। कौन सा संसाधन इनमें से क्षयशील है? बताएं। संसाधन क्षयशील कौन सा इनमें से है? खनिज संसाधन क्षयशील है। Option number B correct answer होगा। अगला प्रश्न, सोना तथा चांदी हैं। सोना तथा चांदी क्या है? विरल संसाधन है, मतलब कि बहुत कम पाए जाते हैं, सी ऑप्शन। अगला प्रश्न, संसाधन संरक्षण है। संसाधन संरक्षण क्या है भैया? संसाधन संरक्षण उचित उपयोग, वितरण, सुरक्षा और वैकल्पिक व्यवस्था ही संसाधन संरक्षण संरक्षण है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर किस प्रकार की मिट्टी का विस्तार पाया जाता है? बताएं। भारत के भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर मतलब किस प्रकार की मिट्टी का विस्तार पाया जाता है? तो भारत में जलोढ़ मिट्टी जो है सबसे ज़्यादा पाई जाती है, लगभग चालीस परसेंट के आसपास। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, ग्रेनाइट और नीस चट्टानों से किस प्रकार की मिट्टी का निर्माण होता है? तो ग्रीस, प्रश्न क्या पूछा गया आप देखें, ग्रेनाइट और नीस जो चट्टानें होती हैं इन चट्टानों से जो है किस प्रकार की मिट्टी का निर्माण होता है? तो लाल मिट्टी का निर्माण होता है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा धात्विक खनिज है इनमें से बताएं। निम्नलिखित में से कौन धात्विक खनिज है भाई? सोना धात्विक खनिज है, डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा।
रेगुर मिट्टी का प्रमुख रूप से पाई, मतलब रेगुर मिट्टी प्रमुख रूप से पाई जाती है। रेगुर मिट्टी प्रमुख रूप से पाई जाती है भैया महाराष्ट्र में। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, वर्ल्ड रिसोर्स एंड इंडस्ट्रीज नामक पुस्तक के लेखक, वर्ल्ड रिसोर्स एंड इंडस्ट्रीज पुस्तक के लेखक कौन है? जिम्मरमैन है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, किसी देश की रेल तथा सड़कें हैं, किसी देश की रेल तथा सड़कें हैं राष्ट्रीय संसाधन। ऑप्शन नंबर इसका बा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, क्षेत्रीय विस्तार और कृषि के महत्व की दृष्टि से भारतीय मिट्टियों को कितने प्रमुख वर्ग में रखा गया है? तो भारतीय मिट्टियों को छह प्रमुख वर्गों में रखा गया है। डी ऑप्शन कौन कौन सी? जलोढ़, काली, लाल, लेटेराइट, रेतीली और बलुई। ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात को। इसका करेक्ट, सॉरी, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? छः में नहीं, चार में। ठीक है, चार भागों में, सी ऑप्शन। अगला प्रश्न, अनवीकरणीय संसाधन है, चार भागों में कौन सी? जलोढ़, काली, लाल और लेटेराइट, इसके अलावा रेतीली। लेटेराइट को ही बलुई कहते हैं। ओके, देखिए अनवीकरणीय संसाधन कौन से हैं? कोयला और खनिज। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा नवीकरणीय संसाधन है? नवीकरणीय संसाधन आपका जल होता है, नवीकरणीय, डी ऑप्शन ध्यान रखेंगे। ठीक है, जल हो गया, सौर ऊर्जा, सौर है, पवन है, ठीक है, ये सब आपके नवीकरणीय हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सूती वस्त्र उत्पादन में किस देश का प्रथम स्थान है? बताएं, सूती वस्त्र के उत्पादन में किस देश का प्रथम स्थान है भैया? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे, बढ़िया प्रश्न है। सूती वस्त्र उत्पादन में प्रमुख स्थान किसका है? अच्छा बताएं, विश्व का सबसे व्यस्ततम बंदरगाह कौन सा है? आप लोग कमेंट करके बताने का प्रयास करेंगे। विश्व का सबसे ज़्यादा व्यस्ततम बंदरगाह, व्यस्ततम बंदरगाह उत्तरी अटलांटिक मार्ग जो है, जलमार्ग सबसे ज़्यादा व्यस्ततम है। लेकिन बंदरगाह आपसे पूछेगा तो क्या बताएंगे? बंदरगाह कौन सबसे ज़्यादा फेमस, मतलब कि सबसे ज़्यादा बिजी बंदरगाह है, सबसे ज़्यादा बिजी बंदरगाह कौन सा है? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। बताइए, विश्व का सबसे व्यस्ततम बंदरगाह शंघाई बंदरगाह है। किस देश में सबसे लंबा रे, रेल नेटवर्क है? तो अमेरिका में सबसे लंबा रेल नेटवर्क है, ये बात भी आप ध्यान रखेंगे। प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है? प्रश्न आपसे पूछा गया भारत में कच्चा लोहा बनाने का सूती वस्त्र उत्पादन में किस देश का प्रथम स्थान है? प्रश्न पूछा गया है। चलिए बताइएगा करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा। तो सूती वस्त्र उत्पादन में जो है किस देश का प्रथम स्थान है भैया? तो चाइना का प्रथम स्थान है। Option number C correct answer होगा। अगला प्रश्न, विश्व में इस्पात नगर के नाम से प्रसिद्ध है। इस्पात नगर के नाम से प्रसिद्ध है पिट्सबर्ग। पिट्सबर्ग अमेरिका में पड़ता है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है, सूती वस्त्र उद्योग का ब्राजसेज क्षेत्र स्थित है। सूती वस्त्र उद्योग का जो ब्राजसेज क्षेत्र है ये फ्रांस में स्थित है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा इसका।
अगला प्रश्न आप देखेंगे, अगला प्रश्न है न्यू इंग्लैंड औद्योगिक प्रदेश किस देश में स्थित है? न्यू इंग्लैंड औद्योगिक प्रदेश जो है ये संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, रूस का मानचेस्टर किस नगर को कहते हैं? रूस का मानचेस्टर कहा जाता है इवानोवो को, 1871 में कहा गया। अगला प्रश्न, जापान के औद्योगिक प्रदेश में सम्मिलित नहीं है। जापान के औद्योगिक प्रदेश में सम्मिलित नहीं है भैया, तो यूराल पर्वत, यूराल प्रदेश जो है जापान के औद्योगिक प्रदेशों में सम्मिलित नहीं है, ये बात आप ध्यान रखेंगे, यूराल प्रदेश। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न है एशिया का मानचेस्टर क्या कहलाता है? एशिया का मानचेस्टर कहलाता है आपका ओसाका, ठीक है, जापान में पड़ता है। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, लोहा इस्पात उद्योग का जो है कैमिसी क्षेत्र है। लोहा इस्पात उद्योग का जो है कैमिसी क्षेत्र कौन सा है? जापान। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर, जापान में है कैमिसी क्षेत्र। अगला प्रश्न, पिट्सबर्ग क्लीवलैंड औद्योगिक क्षेत्र प्रसिद्ध है। पिट्सबर्ग क्लीवलैंड औद्योगिक क्षेत्र जो है ये लौह इस्पादन मतलब लौह इस्पात उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, अल्फ्रेड वेबर किस देश के निवासी थे? अल्फ्रेड वेबर किस देश के निवासी थे? जर्मनी के निवासी थे। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, मानचेस्टर किस उद्योग के लिए विश्वविख्यात है? मानचेस्टर किस उद्योग के लिए विश्वविख्यात है भाई? तो ये सूती वस्त्र के लिए जो है विश्वविख्यात है। अच्छा बताइए, उत्तर प्रदेश का मैनचेस्टर किसको कहते हैं? उत्तर प्रदेश का मैनचेस्टर कानपुर को कहते हैं, या उत्तर भारत का मैनचेस्टर भी कानपुर को कहते हैं, भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद को कहते हैं। अगला प्रश्न, राइन औद्योगिक प्रदेश बताएं, राइन औद्योगिक प्रदेश स्थित है। राइन औद्योगिक प्रदेश जो है पश्चिमी जर्मनी में स्थित है। सी ऑप्शन राइट आंसर होगा। आइसोडापेन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? आइसोडापेन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था भैया? इस शब्द का प्रयोग था किया था वेबर ने 1909 में theory of the locational of industries पुस्तक में। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न बहुत ही ज़बरदस्त है। प्रश्न क्या पूछा गया भाई? प्रश्न पूछा गया भारत में, भारत में कच्चा लोहा जो है, भारत में कच्चा लोहा बनाने का प्रथम जो का सफल कारखाना कहाँ लगाया गया था? तो प्रथम सफल कारखाना जो लगाया गया था ये कहाँ पर लगाया गया था भैया? बड़ा बढ़िया प्रश्न है ये, इंपॉर्टेंट प्रश्न आपकी परीक्षा की दृष्टि से आ चुका है। तो ये आपका लगाया गया था झारखंड में। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, झारखंड इसका बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न, चीन का मैनचेस्टर किसे कहते हैं? चीन का मैनचेस्टर किसे कहते हैं? बीजिंग को चीन का मैनचेस्टर कहते हैं, ए ऑप्शन। अगला प्रश्न, नगोया पर औद्योगिक प्रदेश कहाँ स्थित है? नगोया औद्योगिक प्रदेश जो है ये आपका जापान में स्थित है। Option number C correct answer होगा। भारत का बोस्टन किसे कहा जाता है? भारत का बोस्टन अहमदाबाद को कहते हैं, ए ऑप्शन। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न बन सकता है, ऊन का सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? तो ऊन का सबसे ज़्यादा उत्पादन ऑस्ट्रेलिया में होता है, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, बोकारो इस्पात कारखाना किस विदेशी देश के सहयोग से स्थापित किया गया था? तो बोकारो इस्पात कारखाना 1965 में सोवियत संघ की सहायता से स्थापित किया गया था, ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा।
आगे देखेंगे अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन से बड़े पैमाने के उद्योग हैं? निम्नलिखित में से कौन से बड़े पैमाने के उद्योग हैं? इनमें से लौह इस्पात उद्योग जो है बड़े पैमाने के उद्योग हैं। आ ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा इसका। अगला प्रश्न है, ओसाका कोबे क्षेत्र किस देश में स्थित है? ओसाका कोबे क्षेत्र जो है किस देश में स्थित है? जापान में स्थित है। ऑप्शन नंबर सा करेक्ट आंसर होगा इसका। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, भारत में सर्वप्रथम सूती कपड़े का कारखाना कहाँ लगाया गया? भारत में सर्वप्रथम सूती कपड़े का जो कारखाना है ये कोलकाता में लगाया गया था, ठीक है, फोर्ट ग्लस्टर में 1818 में, ये बात आप ध्यान रखेंगे, 1818 ईस्वी में प्रथम सर्वप्रथम सूती कपड़े का कारखाना कोलकाता कलश फोर्ट, फोर्ट ग्लस्टर में 1818 में। आगे देखिएगा अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, ये बढ़िया प्रश्न आ चुका है आपकी परीक्षा के लिए, बताएंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सभी लोग बताने का प्रयास करेंगे। निम्न में से कौन संसाधन संरक्षण की विधि नहीं है? संसाधन संरक्षण की विधि कौन सी नहीं इनमें से? संसाधनों के विकल्प, संसाधनों का वर्तमान में प्रयोग, या फिर या फिर संसाधनों का वर्तमान में प्रयोग बंद कर भविष्य के लिए संचित करना, या फिर संसाधनों के उपयोग में तकनीकी विधि का प्रयोग, या संसाधनों की मात्रा में वृद्धि। बताएं। प्रश्न बड़ा बढ़िया प्रश्न आपसे पूछा गया है। प्रश्न क्या पूछा गया है संसाधनों को लेकर के कि निम्न में से कौन संसाधन संरक्षण की विधि नहीं है? तो कौन सी विधि नहीं है? संसाधन का वर्तमान में प्रयोग बंद करके भविष्य के लिए संचित करना, ये नहीं है, एक प्रकार से ये विधि नहीं है इसकी। संसाधनों के लिए विकल्प मौजूद है तो उन विकल्पों का प्रयोग करें आप, संसाधनों के उपयोग में तकनीकी विधि का प्रयोग करें और संसाधनों की मात्रा में वृद्धि करें। अगला प्रश्न, संसाधन होते नहीं अपितु बनते हैं या बनाए जाते हैं, यह कथन किसने कहा था? जिम्मरमैन ने कहा था। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, हमेशा आता है परीक्षा में। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा संसाधन का प्रकार नहीं है? संसाधन का प्रकार कौन सा नहीं है? दुर्लभ संसाधन का कोई प्रकार नहीं है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा जिम्मरमैन द्वारा बताया गया संसाधन का प्रकार नहीं है? बताएं। निम्न में से कौन सा जिम्मरमैन द्वारा बताया गया संसाधन का प्रकार नहीं है? तो सनातन संसाधन जो है संसाधन का कोई प्रकार नहीं है। अगला प्रश्न, मानवीय ज्ञान सबसे बड़ा संसाधन है, किसने कहा? मानवीय ज्ञान सबसे बड़ा संसाधन है, जिम्मरमैन ने कहा था। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी होती है, सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी होती है जलोढ़ या कांप मिट्टी, ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन अनवीकरणीय संसाधन है? अनवीकरणीय संसाधन आपका खनिज है, ठीक है, वन, जंगल मतलब वन, मत्स्य, वन, ये सब आपके नवीकरणीय है, खनिज आपका अनवीकरणीय है। अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में अधिकांश क्षेत्र काली मतलब अधिकांश क्षेत्र काली मिट्टी से आच्छादित है? कौन सा क्षेत्र?
तो जो गुजरात क्षेत्र है काली मिट्टी से आच्छादित है, option number A correct answer होगा। कोयला तथा खनिज तेल किस प्रकार के संसाधन हैं? तो कोयला और खनिज तेल जो हैं ये पुनः अनापूर्ति वाले संसाधन हैं, दोबारा आप इनको नहीं पाएंगे, न बना पाएंगे। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा नवीकरणीय संसाधन नहीं है? नवीकरणीय संसाधन खनिज तेल नहीं है आपका। जल शक्ति, सौरिक ऊर्जा, जैव गैस, ये सब आपके नवीकरणीय संसाधन है, मतलब कि इनसे इनको आप दोबारा से एक प्रकार से एक रूप से दूसरे में परिवर्तित भी कर सकते हैं, इनको बना कर, कर रख सकते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। ये बढ़िया प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए आ चुका है। तो ये रिवीजन क्लास आप लोग देख रहे हैं, फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगला प्रश्न है, मस्सावा बंदरगाह जो साल, अ, मतलब जो लाल सागर के तट पर स्थित है, निम्न में से किस देश से संबंधित है? बताएं। बहुत ही बढ़िया प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है। मस्सावा बंदरगाह, प्रश्न बड़ा ही जबरदस्त है, फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। मस्सावा बंदरगाह जो लाल सागर के तट पर स्थित है, निम्न में से किस देश से संबंधित है? तो संबंधित है इरिट्रिया देश से। इरिट्रिया ओमान की खाड़ी के किनारे स्थित है, ठीक है, मसावा बंदरगाह। एक बात और आपको बता दूं, अगर आप लोगों ने अभी तक Co-curricular master YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है, Co-curricular master YouTube channel को, तो आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। आगे देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह उत्तरी अटलांटिक जलमार्ग का बंदरगाह नहीं है? बताएं। निम्नलिखित में से, प्रश्न बढ़िया है, निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह उत्तरी अटलांटिक जलमार्ग का बंदरगाह नहीं है? तो बैंकूवर नहीं है, वैंकूवर नहीं है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। निम्न में से कौन सा बंदरगाह हिंद महासागर का नहीं है? तो हिंद महासागर का कौन सा बंदरगाह नहीं भैया? ब्यूनर, ब्यूनस आयर्स जो है ये अर्जेंटीना की राजधानी, मतलब है, अर्जेंटीना की राजधानी, तो ब्यूनस आयर्स जो है बंदरगाह नहीं है। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर हिंद महासागर का। अगला प्रश्न, विश्व में कौन सा देश सामुद्रिक परिवहन के द्वारा सर्वाधिक माल ढोता है? तो विश्व का कौन सा देश सर्वा-, सामुद्रिक परिवहन के द्वारा सर्वाधिक माल ढोता है? तो संयुक्त राज्य America. B option right answer होगा। अगला प्रश्न, अफ्रीका के भूमध्य सागरीय तट पर कौन सा बंदरगाह स्थित है? बताइए। तो अफ्रीका के भूमध्य सागरीय तट पर कौन सा बंदरगाह स्थित है? सिकंदरिया बंदरगाह स्थित है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। सबसे बड़ा और समुद्री, अ, मतलब कि समुद्री, समुद्री बंदरगाह, सबसे बड़ा समुद्री बंदरगाह है ये, ठीक है, अफ्रीका के भूमध्य सागरीय तट पर बना हुआ है बंदरगाह। अगला प्रश्न, स्वेज नहर का निर्माण कब आरंभ हुआ था? स्वेज नहर का निर्माण जो आरंभ हुआ था वो अठारह सौ उनसठ में आरंभ हुआ था और अठारह सौ उनहत्तर तक बना था। Option number A correct answer होगा। अगला प्रश्न, ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग जो विश्व का सबसे, अ, बड़ा रेल मार्ग है, ये किस देश में सर्वाधिक फैला हुआ है? तो ये आपका रसिया में यानी रूस में फैला हुआ है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग का निर्माण कब प्रारंभ किया गया था? तो इसका निर्माण जो प्रारंभ किया गया था वो प्रारंभ किया गया था अठारह, ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग का जो निर्माण प्रारंभ किया गया था अठारह सौ इक्यानवे में प्रारंभ किया गया था और उन्नीस सौ सोलह तक बना था, यानी लगभग पच्चीस वर्ष का समय लगा था इसको बनने में।
अगला प्रश्न, केप काहिरा रेल मार्ग कहाँ स्थित है? तो केप काहिरा रेल मार्ग जो है आपका अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, केप काहिरा रेल मार्ग किन दो नगरों को जोड़ता है? तो केप काहिरा रेल मार्ग जो होता है ये आपका केप टाउन और काहिरा को जोड़ता है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, स्वेज नहर का निर्माण किस देश ने भूमध्य सागर और लाल सागर को मिलाने के लिए किया? तो स्वेज नहर का निर्माण भूमध्य सागर और लाल सागर को मिलाने के लिए स्वेज नहर का निर्माण किया था किसने? मिस्र देश ने। Option number A correct answer होगा। स्वेज नहर बन जाने से सबसे अधिक लाभ किस देश के हुआ? तो स्वेज नहर बन जाने से सबसे ज़्यादा लाभ हुआ ग्रेट ब्रिटेन को। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। ये बढ़िया प्रश्न आ चुका है परीक्षा की दृष्टि से आपके। लाइक कर दीजिएगा वीडियो को और शेयर कर दीजिएगा सभी दोस्तों के पास। बॉक्साइट प्रयुक्त होता है, बताएं फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। बढ़िया प्रश्न है परीक्षा की दृष्टि से। बॉक्साइट प्रयुक्त होता है किस उद्योग में? तो बॉक्साइट का प्रयोग किस उद्योग में होता है भैया बताएं। बॉक्साइट का प्रयोग जो होता है किस उद्योग में होता है? स्टील उद्योग में, सूती वस्त्र उद्योग में, वनस्पति घी उद्योग में, या फिर किस उद्योग में होता है? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। राइट आंसर इसका क्या होगा? बॉक्साइट प्रयुक्त होता है, बताएं। बॉक्साइट जो होता है एल्यूमिनियम उद्योग में प्रयुक्त होता है। Option number A correct answer होगा इसका। भारत में निम्न राज्यों में से किसमें सागौन के वन पाए जाते हैं? सागौन के वन किसमें पाए जाते हैं? मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। आ ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अल्पाइन वन उगते हैं। अल्पाइन वन जो होते हैं तीस मतलब तीन मीटर के ऊपर, मतलब तीन हज़ार मीटर के ऊपर उगते हैं। Option number D correct answer होगा। सागौन के वृक्ष पाए जाते हैं। सागौन के वृक्ष पाए जाते हैं शीतोष्ण कटिबंधीय वनों में। ऑप्शन नंबर बा करेक्ट आंसर होगा इसका। भारत में किस खनिज का अभाव है? तो भारत में किस खनिज का अभाव भैया? जस्ता का अभाव है। डी ऑप्शन राइट आंसर होगा। भारत में शीतोष्ण वन पाए जाते हैं। भारत में शीतोष्ण वन जो होते हैं हिमालय में पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक बॉक्साइट कहाँ पाया जाता है? भारत में सर्वाधिक बॉक्साइट जो होता है उड़ीसा में पाया जाता है। कितने परसेंट? इक्यावन परसेंट उड़ीसा में पाया जाता है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। झारखंड में छः परसेंट पाया जाता है, मध्य प्रदेश में चार परसेंट और आपका छत्तीसगढ़ में भी चार चार परसेंट पाया जाता है। ठीक है, आगे देखेंगे बॉक्साइट उत्पादन में, में एक प्रकार से भारत सर्वाधिक जो है भारत में कौन सा राज्य है? वो आपका उड़ीसा है। निम्नलिखित में से वन संसाधनों के युग्मों में कौन सा पशु उत्पाद है? बताएं तो कौन सा पशु उत्पाद है? लाख और मोम। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, भारत में लौह अयस्क उत्पादक अग्रणी अग्रणी राज्य समूह है। भारत में लौह अयस्क उत्पादक अग्रणी राज्य समूह इनमें से कौन सा है? उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और झारखंड। ठीक है, option number A correct answer होगा। अगला प्रश्न है, भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में सघन वन का प्रतिशत है। भारत के कुल भौगोलिक बताएं, भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में सघन वन का परसेंटेज कितना है? तो लगभग 12% है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, कोयला उत्पादन की प्रथम अवस्था कौन सी है? कोयला उत्पादन की प्रथम अवस्था कौन सी है भैया? पीट। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। पहली अवस्था है पीट अवस्था, दूसरी अवस्था है लिग्नाइट अवस्था, तीसरी है आपकी बिटुमिनस और चौथी आपकी एंथ्रासाइट। आगे देखेंगे, दक्षिण अफ्रीका में बिट वाटर ग्रैंड प्रसिद्ध है। बताएं, दक्षिण अफ्रीका में बिट वाटर ग्रैंड प्रसिद्ध है, तो ये प्रसिद्ध है सोने के उत्पादन के लिए। Option number A correct answer होगा। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। वान थ्यूनेन के प्रश्न बहुत ही ज़बरदस्त है आपकी परीक्षा की दृष्टि से। बताएं, वान थ्यूनेन का जो कृषि मॉडल है उसको लेकर के प्रश्न पूछा गया है, बताइएगा। वान थ्यूनेन का जो कृषि मॉडल है उसको लेकर के यहाँ पर प्रश्न आ रहा है, बताएं करेक्ट आंसर क्या। वान थ्यूनेन की कृषि अवस्थिति सिद्धांत की अंतिम पेटी को क्या कहा जाता है? इनकी अंतिम पेटी को कहा जाता है क्या? पशु चरण। ऑप्शन नंबर इसका द करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, विश्व का बृहत्तम दुग्ध उत्पादक देश। विश्व का बृहत्तम दुग्ध उत्पादक देश है भारत। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, चतुर्थक आर्थिक क्रियाओं में सम्मिलित है। चतुर्थक आर्थिक क्रियाओं में सम्मिलित है, बताएं। उच्च सेवाएं सम्मिलित है। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, निम्नलिखित में से कौन सी उष्णकटिबंधीय घास भूमि है? बताएं, निम्नलिखित में से कौन सी उष्णकटिबंधीय घास भूमि है? तो सवाना। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। कहाँ पर है? यह अफ्रीका में पड़ता है सवाना। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न है, रूस में किसी मतलब रूस में कृषि को किस नाम से जाना जाता है? रूस में कृषि को किस नाम से जानते हैं? तो कोल खोज के नाम से जानते हैं। बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। ये सब प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, परीक्षा में ये पूछे गए प्रश्न है पिछले वर्ष। अगला प्रश्न है, फार्म गृह कहाँ नहीं पाए जाते हैं? फार्म गृह भारत में नहीं पाए जाते हैं, बाकी कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न, हुटलेसी ने विश्व को कितने कृषि प्रदेशों में बांटा है? तेरह कृषि प्रदेशों में हुटलेसी ने बांटा है। डी हुटलेसी ने तेरह प्रदेशों में कब बांटा? उन्नीस सौ छत्तीस में बांटा। ये बात, बात आप ध्यान रखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी राजधानी मतलब स्थानांतरण कृषि है? तो झूमिंग कृषि स्थानांतरण कृषि है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। ब्राजील में कहवा की कृषि को क्या कहते हैं? ब्राजील में कहवा की कृषि को क्या कहते हैं? फेजेंडा बोलते हैं। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा इसका। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है, किस प्रदेश को विश्व की फलोद्यान भूमि कहा जाता है? बताएं, किस प्रदेश को विश्व की फलोद्यान भूमि कहते हैं? तो भूमध्य सागरीय प्रदेश को क्या बोलते हैं? फलोद्यान भूमि कहते हैं। ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न है परीक्षा की दृष्टि से। वीडियो को लाइक और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। प्रश्न है, भारत में कौन सा सोने का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है? सोने का सबसे बड़ा भारत में राज्य उत्पादक कौन सा है? चलिए बताने का प्रयास करेंगे। सोने का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु या फिर ए, आपका केरल। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बताइएगा।
चीन का सर्वाधिक उद्योग वाला नगर कौन सा? संघाई है, ये बात ध्यान रखेंगे, परीक्षा में प्रश्न आ सकता है। अच्छा बताइए, फ्रांस की राइन घाटी किसके लिए प्रसिद्ध है? बॉक्साइट के भंडार के लिए प्रसिद्ध है, ये बात ध्यान रखें। पूरब का मानचेस्टर किसे कहा जाता है? ओसाका को पूरब का मानचेस्टर कहते हैं। सिलिकॉन घाटी कहाँ पर है? कैलिफोर्निया में है, ये बात भी ध्यान रखेंगे। जल जहाज निर्माण में अग्रणी देश कौन सा है? जापान। ओके, विश्व में पेट्रो रसायन उद्योग में सर्वप्रथम कौन है? संयुक्त राज्य अमेरिका है। ऐसे कई प्रश्न आपकी परीक्षा में आ सकते हैं। अच्छा, विश्व में लुगदी का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? संयुक्त राज्य अमेरिका ही है। तो ये बात आप ध्यान रखेंगे, परीक्षा की दृष्टि से ये सब प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है और ऐसे ही प्रश्न आपकी परीक्षा में आते रहते हैं, तो आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण है ये प्रश्न। ओके, चलें तो भारत में कौन सा जो है, कौन सा जो है सोने का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है? कर्नाटका है। ऑप्शन नंबर सा करेक्ट आंसर होगा। आगे देखेंगे, सिंह भूमि किसके लिए प्रसिद्ध है? तो सिंह भूमि जो है लोहा के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन नंबर इसका दा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। अच्छा, डागर बैंक किसके लिए प्रसिद्ध है? मत्स्य उत्पादन के लिए। कहाँ पर है? उत्तरी सागर में है। अल्पेशियन पर्वत कहाँ पर स्थित है? संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, रोजवुड और महोगनी किस प्रकार की वनस्पति हैं? बताएं। तो रोजवुड और महोगनी किस प्रकार की वनस्पति हैं? बताएं। तो रोजवुड जो है और महोगनी, महोगनी ये आपकी उष्णकटिबंधीय वनस्पति है। Option number A correct answer होगा। धात्विक खनिज कौन सा है? धात्विक खनिज इनमें से लोहा है। ऑप्शन नंबर सा करेक्ट आंसर होगा। विश्व में बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? विश्व में बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक देश जो है ऑस्ट्रेलिया है। आ ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। सोना उत्पादक प्रमुख देश क्षेत्र हैं। सोना उत्पादक प्रमुख क्षेत्र कौन से इनमें से? कोलार। ठीक है, ऑप्शन नंबर सा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, सांसी सेंसी क्षेत्र किसके लिए प्रसिद्ध है? सांसी सेंसी क्षेत्र जो है ये कोयला के लिए प्रसिद्ध है। आ ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। न्यू इंग्लैंड क्षेत्र कहाँ स्थित है? तो न्यू इंग्लैंड क्षेत्र कहाँ पर स्थित है भैया? संयुक्त राज्य अमेरिका में न्यू इंग्लैंड क्षेत्र स्थित है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। लौह अयस्क कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, लिमोनाइट और साइडेराइट। ठीक है, ये चार प्रकार के होते हैं आपके लौह अयस्क। कौन कौन से? हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, लिमोनाइट और साइडेराइट। तो इन प्रश्नों को आप तैयार कर लीजिएगा, परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है ये सब प्रश्न। अच्छा, श्वेत कोयला किसको कहते हैं? श्वेत कोयला हीरो यूरेनियम को बोलते हैं, ये बात ध्यान रखेंगे, ऐसे प्रश्न परीक्षा में आते रहते हैं। ओके, श्वेत कोयला किसको बोलते हैं? जल विद्युत को। अगर जल विद्युत ऑप्शन में ना दिया हो तो आप यूरेनियम लगा दीजिएगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। Good night, I love you.